चलिए आइए क्वेश्चन नंबर तीन के बाद क्वेश्चन नंबर चार देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चार जो फर्स्ट पार्ट था ना, that is amalgamation का। एमेलगमेशन में आपको क्या क्या गिवन था, कैपिटल सारी चीजें जानकारी गिवन है, उसके साथ इसके सभी के नोट्स भी गिवन है यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद देखा जाए तो यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन भी था, शायद से बच्चों ने करा हुआ था, डोंट नो, देख लेंगे वो कहाँ था। पहला क्वेश्चन कहता है कि जेनिथ लिमिटेड ने एसेट्स लिया है, लाइबिलिटी को नहीं लिया है, इसने लाइबिलिटी लिया ही नहीं है, और लाइबिलिटी में इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर, तो इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर रियलाइजेशन के टू साइड में भी लिखोगे और बाई साइड में पेमेंट, बाई साइड में भी लिखोगे और टू साइड से उसको पेमेंट करके भी दिखाना होगा आपको। कहता है प्रेफरेंस शेयर हम दस रुपए का कैश दे देंगे, जितने नंबर है नाइन परसेंट हम दे देंगे आपको सौ रुपए वाला। तो मैं साथ के साथ ही क्वेश्चन दिखाता जाऊंगा आपको ताकि आपको क्लियर हो जाए। ये देखिए, तो कहता है एक प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, ये प्रेफरेंस शेयर होल्डर को कैश दिया क्योंकि हमारे पास चार हजार शेयर थे तो दस रुपए के हिसाब से चालीस हजार आ गया। बाकी प्रेफरेंस शेयर को सौ रुपए वाले प्रेफरेंस शेयर दे दिया। इक्विटी शेयर होल्डर को बोला गया कैश दूंगा बीस रुपए, तो आठ हजार थे तो ये आ गया। इसके बाद बाकी हमने एक सौ चालीस मार्केट वैल्यू, तो ये पीसी आ गया। पीसी आने के बाद देखिए सारे के सारे एसेट्स उतार लिए, सारे के सारे लाइबिलिटी उतार लिए हमने। और यहाँ पे जो लाइबिलिटी था इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर का भी मैंने पेमेंट कर दिया, और बाकी का जो था प्रेफरेंस शेयर होल्डर के अंदर जो डिफरेंस आ रहा था वो भी आ जाता है यहाँ पे, तो उसको भी मैंने यहाँ अमाउंट ट्रांसफर कर दिया जो कि हमने चालीस हजार रुपए एक्स्ट्रा कैश में पे-, पेमेंट किया है। टू और बाई करके मैंने बताया था उसका डिफरेंस क्या होता है, हमारा रियलाइजेशन शेयर होल्डर को पहुंच जाता है, नेट में प्रॉफिट आ गया। इक्विटी शेयर होल्डर में सारी चीजें डाल दी। इसमें एक खास बात और बोला हुआ था सर प्रेफरेंस शेयर से रिलेटेड, इसके हिसाब से था कि इक्विटी शेयर ये सारी बातें हो गई, डिबेंचर की भी बातें कर ली, कहता है सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटी ले लेगा। और इसके अंदर एक बात ये कह रहा था कि जो हमारा था ना कि वर्कमैन कंपनसेशन, इतने का तो लाइबिलिटी कंफर्म होगा, तो इस लाइबिलिटी को भी हमने टेक ओवर किया। अजम्पशन डालोगे कि ये लाइबिलिटी पेड करना पड़ेगा, टेकन ओवर कर लिया है हमने। इसलिए आप देखोगे ना तो यहाँ पे मैंने वर्कमैन कंपनसेशन भी दिखाया हुआ है। अगर आप देखोगे तो वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व पांच हजार, क्योंकि पांच हजार की लाइबिलिटी एक्सपेक्टेड था वो था, सॉरी हाँ पांच हजार, बाकी का देखोगे तीन हजार ना यहाँ पहुंच गया हमारा रिजर्व एंड सरप्लस के अंदर वर्कमैन कंपनसेशन फंड। इस हिसाब से मैच करेंगे तो कैश के अंदर सिर्फ हमारे बैलेंस जो बच रहा था ना कैश के अंदर वो अड़तालीस बचा था। कैसे सत्तर हजार स्टार्टिंग में था, दो लाख रुपए हमें मिले थे, चालीस और एक साठ, जिसमें से रियलाइजेशन के खर्चे पेड कर दिए, रियलाइजेशन का इंटरेस्ट पेड कर दिया, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को चालीस का पेमेंट चला गया, और इक्विटी शेयर होल्डर को मैंने फाइनली वन फोर्टी एट जो बचा उसके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया, जो कि यहाँ पे है। यहाँ क्वेश्चन में एक ये थोड़ा सा पॉइंट हो सकता है कि जो वो डिबेंचर का इंटरेस्ट वाला बात है ना, उसने लिया, उसका पेमेंट करेंगे नहीं करेंगे।
मान लो कोई स्टूडेंट मानता है कि हम ये मान के चल रहे हैं कि उसका पेमेंट करेंगे ही नहीं, वो हमने नहीं लिया तो उसे छोड़ दो, खत्म हो गया इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर। उस केस में यहाँ पे पेमेंट आ जाएगा सर एक लाख साठ हजार, और यहाँ पे डिबेंचर वाला पेमेंट इंटरेस्ट वाला नहीं दिखाओगे, और उस केस में रियलाइजेशन के अंदर भी टेकन ओवर नहीं करोगे, जो यहाँ पे दिखा रखा है, और यहाँ से भी हट जाएगा। तो ये सारा मूव हो जाएगा अगर आप मानते हो तो बिल्कुल एक्यूरेट आ जाएगा। मैंने अजम्पशन लिया कि मैं इसका पेमेंट करूंगा और कौन करेगा, सेलर कंपनी। इसके बाद कहा गया था सर इसकी जर्नल एंट्री भी करो, तो बहुत सिंपल सी बात है, मार्केट वैल्यू सारे एसेट्स निकाल लिए और उसकी जर्नल एंट्री कर दिया। लिक्विडेटर के से पहले मैंने बिजनेस परचेज और ये सारी जर्नल एंट्री आपको करके दिखा दिया। यहाँ पे जो बैलेंसिंग फिगर निकल के आया हमारा वो देखेंगे, गुडविल आ गया दो लाख पच्चीस हजार का, और जो हमने लिक्विडेटर को पेमेंट किया था गुडविल टू बैंक, जो रियलाइजेशन का एक्सपेंस हमने पेमेंट किया था उसको कर दिया, डिबेंचर को मैंने पेमेंट कर दिया। तो इसके अंदर ना कुछ ऐसा टेक्निकल चीज नहीं था जो वर्किंग नोट बताऊं। हाँ रिकंस्ट्रक्शन में था, हम उसको डिस्कस कर लेते हैं एक बार, उसमें कुछ एक पॉइंट था। अगला क्वेश्चन रिकंस्ट्रक्शन है, हर एक एडजस्टमेंट को मैं समझाता जाऊंगा। पहला कहता है इक्विटी शेयर होल्डर को तीन रुपए कर दो, तो सर इक्विटी शेयर होल्डर को तीन कर दो, तो पहले अगर आप देखो तो इक्विटी शेयर होल्डर थे कितने, तो सर तीस हजार इक्विटी शेयर थे, तो तीन का कर दो तो इसका मतलब इक्विटी शेयर कितने का हो जाएगा, तीस हजार, सॉरी तीन लाख इंटू में तीन, तो नौ लाख के हो गए। तो इसका मतलब सर सात लाख के तो हमारा फायदा हो गया, तो इक्कीस लाख फायदे में पहुंच गया। प्रेफरेंस शेयर सात का कर दो तो तीन का फायदा हो गया। अब यहां देखना, debenture holder take over part of land and building सात लाख, तो लैंड एंड बिल्डिंग हमारे पास टोटल सत्रह लाख रुपए का है अगर क्वेश्चन में देखो तो आपका लैंड एंड बिल्डिंग सत्रह का, जिसमें से आपका डिबेंचर होल्डर ने कितना ले लिया सर, डिबेंचर होल्डर सात लाख का लेके चला गया, ठीक है। और 50% क्लेम देयर उसने इग्नोर कर दिया, तो सर डिबेंचर होल्डर का 50% निकालोगे ना तो 15 लाख का था, 15 लाख का 50% होता है हमारा साढ़े सात लाख, तो यहाँ पर सीधा सीधा कंपनी को पचास हजार रुपए का फायदा पहुंच गया जो रिकंस्ट्रक्शन में डाल दिया। आगे कहता है बाकी के जो 50% है ना उसके अंदर कुछ नहीं करना, सिर्फ रेट इंक्रीज कर देना है। तो सिंपल सी बात है, आपका जो 7% वाला डिबेंचर डेबिट कर दोगे और टू टेन परसेंट न्यू डिबेंचर कर दोगे, इसका और कोई रोल ही नहीं था। स्टॉक हमारा रिड्यूस हो गया, सिंपल सी बात है, नुकसान हो गया तो रिकंस्ट्रक्शन में चला जाएगा आपका। इसके बाद goodwill written off and patent को भी रिटर्न ऑफ, तो दोनों नुकसान हो गए तो डेबिट करके written off, reconstruction account debit to goodwill to patent कर दिया हमने। प्रोवाइड आपको टेन परसेंट सन्ड्री डेटर, ये भी नुकसान हो गया। कहता है fifty percent of land and building, तो सर लैंड एंड बिल्डिंग अगर देखा जाए ना तो हमारे पास दस लाख का ही बचा है, तो दस लाख का फिफ्टी परसेंट होगा पांच लाख और फिर बका-, बचेगा पांच लाख। कहता है इस पांच लाख वाले को छह लाख में बेच दिया, एक लाख का यहाँ फायदा हो गया, बाकी वाले का छह लाख वैल्यूएशन कर दिया, एक लाख का यहाँ फायदा हो गया, दोनों जगह से। इन्वेस्टमेंट सोल्ड दो दस का, सर पहले कितने का था इन्वेस्टमेंट, दो बीस का था, दो दस का बेच दिया तो उसके अंदर हमारा दस हजार का क्या हो गया, नुकसान हो गया, जो बेचा है बैंक से हो गया। कहता है एक्सपेंस रियलाइजेशन का रिकंस्ट्रक्शन का एक्सपेंस था वो भी हमने कर दिया सीधा reconstruction account debit to bank के नाम से। इनकम टैक्स पहले कितने का था, अब इतने का लाइबिलिटी क्रिएट हो गया। One third creditor forgo, total बारह लाख का क्रेडिटर था, बारह लाख का वन फोर्थ निकालोगे तो चार लाख वाले क्रेडिटर बोलते हैं हमें पैसे नहीं चाहिए, तो फायदा पहुंच गया।
इक्विटी शेयर, ये बहुत बच्चों का डाटा डाउट आया, तो जब कंसोलिडेट करते हैं उसमें ना तो फायदा होता है ना तो नुकसान होता है, तो इसलिए मैंने वहां पे देखोगे ना जो न्यू इक्विटी था और टू कंसोलिडेट न्यू इक्विटी कर दिया, वो नौ लाख नौ लाख ही रह जाएगा, उसमें और कोई एंट्री नहीं करना, ना तो फायदा, क्योंकि जो पहले आपका इक्विटी शेयर दस वाला हुआ करता था उसको हमने अब कितने वाला कर दिया, एक शेयर को तीस वाला, उसमें फायदा नुकसान नहीं हुआ है कोई भी। After the making all adjustment आपको रिटर्न ऑफ यूटिलाइजेशन करना है, तो सारा डेबिट टोटल कर लेना, क्रेडिट टोटल कर लेना, उसमें कहीं क्रेडिट डेबिट साइड में जो डिफरेंस आएगा उसको प्लांट एंड मशीनरी से कर देना, या फिर जिसको समझ में नहीं आ रहा हो ना तो वो रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट बना लेना, इधर डिफरेंस निकलेगा तो इसको प्लांट एंड मशीनरी से राइट ऑफ कर देना, दैट्स इट, उसकी एंट्री करी हुई है। चलिए इसके अंदर सवाल के अंदर देख भी लेते हैं, अगर मैं दिखाऊं आपको, हम्म, ये रहा। देखिए पहली एंट्री के अंदर अगर आपको विजुअल हो रहा है तो पहली एंट्री के अंदर आपका रिकंस्ट्रक्शन इक्कीस का फायदा, दूसरी में फायदा, फिर डिबेंचर को हमने कर दिया, रिकंस्ट्रक्शन कर दिया, फिर लैंड एंड बिल्डिंग को रिकंस्ट्रक्शन से एक का फायदा पहुंचा दिया। ये थोड़ा सा टिपिकल पॉइंट था। लैंड एंड बिल्डिंग हमारा यहाँ पे आ गया, बैंक अकाउंट आ गया, रिकंस्ट्रक्शन आ गया, क्रेडिटर टू रिकंस्ट्रक्शन है, मतलब सारी एंट्री मैंने समझा दिया। लास्ट में ये वाला ना वर्किंग नोट भी करा दिया, जो बच्चा सेल्फ करना चाहे कर लेगा। तो पहली बात, अब यहाँ पे ना एक ये वाली एंट्री किसी को दिक्कत दे सकता है, ये वाली आपकी, ये ये पता है कैसे आया ये एंट्री, ये अमाउंट कहाँ से आया? आपने जो रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट बनाया, सबको क्रेडिट वाले को क्रेडिट, डेबिट वाले को डेबिट, यहाँ बैलेंसिंग फिगर निकल रहा होगा, तो plant and machinery balancing figure आ गया, प्लांट एंड मशीनरी वही ढाई लाख रुपए निकला होगा, उसी का मैंने एंट्री करा हुआ है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फोर जो कि मैंने डिस्कस कर लिया और सॉल्यूशन पे आपके पास अवेलेबल है।